Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video. Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे Vikas ecotech की। दोस्तों चलिए जो सीधा अपडेट आया है उस पर बात करते हैं। उसके बाद इसमें देखेंगे किस तरह का प्राइस पैटर्न है और किस तरह के टारगेट हमें सेट करने चाहिए और इसके फाइनेंशियल्स हमें क्या इशारा कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो अपडेट आया है वो 16 नवंबर का दो दो अपडेट है। तो इसमें जो जो अपडेट है उस पर पहले बात करते हैं। तो देख सकते हैं जो बड़ी अपडेट है वो है कि intimation of meeting of board of directors to be held on November twenty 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 one. तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो राइट इशू का मामला था जो कि अप्रूव किया गया था, उसके बाद से इन्होंने उसके बारे में एक नया अपडेट दिया है कि उसका जो अमाउंट है वो रिस्ट्रिक्ट किया गया 49.85 करोड़ पे। तो दोस्तों इसका लिए जो भी अलग-अलग मैटर है इससे रिलेटेड, उसके लिए जो मीटिंग है वो शेड्यूल किया गया नवंबर 20 2021 को, जो कि सैटरडे है। तो राइट इशू का जो टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हो सकते हैं, इसके लिए डिटर्मिनेशन क्या है, उसका इशू प्राइस कितना हो सकता है, इससे रिलेटेड पेमेंट मैकेनिज्म क्या होगा, राइट इशू का साइज क्या हो सकता है, राइट्स इंटाइटलमेंट रेशियो क्या होंगे, उसके रिकॉर्ड डेट क्या होगा, टाइमिंग ऑफ राइट्स क्या होंगे, और उससे रिलेटेड जो अदर मैटर इंसिडेंटल और कनेक्टेड रहेंगे उसके बारे में चर्चा होगी और उस पर जो भी अप्रूवल की अगर ज़रूरत हो तो अप्रूवल लिया जाएगा। इसके लिए ये बोर्ड मीटिंग रखा गया है। और जो दूसरी यहाँ पे खबर है वो है न्यू बिजनेस डेवलपमेंट के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो न्यू बिजनेस डेवलपमेंट है वो registration received and patent filed, इसके बारे में जो इन्होंने इन्फॉर्म किया है, देख सकते हैं कि diversifying to newer markets with innovative products in order to broad base its business interest, augmenting customer profile had added various raw materials, chemistries and products to the offering in last couple of years. In continuation to previous corporate announcements made by the company, we would like to submit recent business update as per the following details. Infra products, उसमें इन्होंने स्टील पाइप फिटिंग्स के बारे में यहाँ पे बताया है। उसमें इन्होंने स्टील पाइप जो फिटिंग प्लांट है which after trial production went into commercial production in this week almost 2 month ahead of its schedule, यानी जो भी इन्होंने शेड्यूल किया था उससे 2 मंथ पहले ही इसके बारे में कर रहे हैं। तो ये एक अच्छी खबर है कि जितना ये एस्टिमेट ले रहा है उससे पहले ही अपने जो प्रोजेक्ट है उसको कंप्लीट कर रहे हैं और जो अपना जो, डेडिकेशन है उसके बारे में पता चल रहा है इस कंपनी के बारे में। तो यहाँ से जो इन्होंने कंसीडर किया है लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी के रूप में, जिससे कि इनका कंपनी का जो रिवेन्यू है वो इन्हेंस होगा, इसका प्रोडक्ट बास्केट बढ़ेगा, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और यहाँ से जो हाई रिस्क है वो लो होगा। Since production of fittings and their supplies are much ahead of their scheduled targets, we are expecting a good revenue contribution of this newly added business segment in the current financial year. यानी इस फाइनेंशियल ईयर में आपको रिवेन्यू में काफ़ी अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल सकती है। और इसके बाद देख सकते हैं employment with H O F E D, यहाँ पे देख सकते हैं company has been working on many preposition to broad base the product applications and the customer portfolio. वहाँ पे इन्होंने जो हॉर्टिकल्चरल कोऑपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन है वहाँ से इन्होंने अप्रूवल लिया है, approve vendor with the UP state. यानी यहाँ पे जो कंपनी को है मोस्टली जो अभी अप्रूवल मिला है उसके बारे में मिला है। इसके बाद देख सकते हैं enhancement in intellectual property, successful registration of patent for use of nano C S C O three in plastic and rubber compounds. या इसके बारे में देख सकते हो दोस्तों, थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि जो नैनो जो सी एस कैल्शियम कार्बोनेट की बात करें तो वो प्लास्टिक एंड रबर कंपाउंड में यूज करने का ये नया जो इन्होंने स्टार्ट किया है उसमें इनको अप्रूवल मिला है। उसमें क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट का ये यूज करेंगे multi role additive and modifier across wide spectrum of plastic, natural and synthetic rubber application and products. तो यहाँ पे दोस्तों ये दो बड़ी अपडेट थी। इसमें क्या है कि जो registration of a patent on the use of nano C O C O three in plastic rubber compound have is evaluated and duly accepted by statutory authority, यानी दोनों तरीके से एक्सेप्ट कर दिया जा चुका है। तो यहाँ से कंपनी के लिए भी अच्छी खबर है और जो इन्वेस्टर है उनके लिए भी, क्योंकि इनका बिजनेस यहाँ से अच्छा खासा ग्रो करते हुए आपको दिख सकता है। दोस्तों यहाँ पे अगर टेक्निकल में देखिए तो पहले जो रिटर्न है वो काफ़ी ऊपर से नीचे की तरफ भी देखने को मिले हैं, लेकिन यहाँ से जो आपको अभी जिस तरह के चेंजेस हो रहे हैं वहाँ से बिल्कुल केमिकल इंडस्ट्री जिस तरह से चेंज हुई है, आपको बिल्कुल पॉजिटिव व्यू लेके चलना है। यहाँ से फाइनेंशियल देख सकते हैं, यहाँ पे आपको थोड़ा डिक्रीमेंट देखने को मिला है पिछले दो हज़ार टू थाउजेंड नाइनटीन के बाद से एसेट एंड लायबिलिटीज में। तो दोस्तों यहाँ से शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हैं, जो एफ I I का होल्डिंग है पिछले एक दो सालों में तो वहाँ से थोड़ा बढ़ा है, लेकिन पहले के हिसाब से देखो तो बहुत पहले था वहाँ से थोड़ा कम था, लेकिन पिछले साल से बढ़ा है तो फिर से इंटरेस्ट इसमें जग रहा है, ऐसा माना जा सकता है। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात करेंगे कि प्राइसेस की, तो यहाँ से जो पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा आपको टू पॉइंट टू ज़ीरो का। और जो दूसरा टारगेट रहेगा वो टू पॉइंट थ्री फाइव का रहेगा। और तीसरा टारगेट जो रहेगा वो रहेगा टू पॉइंट फोर फाइव का। और ये आपको तीनों टारगेट शॉर्ट टर्म में भी अचीव होते हुए दिख सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। और अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस पे प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे मैं short term positional call share करता हूँ, आप वहाँ जुड़कर अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। बिल्कुल फ्री टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, वहाँ पे आप मेरा एक्यूरेसी भी चेक कर सकते हैं, उसके बाद ही आप अपना डिसीजन लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज़ नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।